गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका है, इसी मौसम में हमें सबसे ज़्यादा पसीना आता है। इस मौसम में आपके चेहरे पर कालापन दिखने लगता है, साथ ही में छोटे छोटे दाने निकल के आते हैं आँख के पास, नाक के पास या माथे पर। सन टैनिंग की भी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, स्पेशली फेस पर और हाथों पर। और इसी मौसम में आपका जो फेस है वो सबसे ज़्यादा ड्राई और डल दिखने लगता है। अगर आप चाहते हैं ब्यूटीफुल फ्लॉलेस स्किन गर्मियों में भी, तो फटाफट आपके किचन में जाइए, थोड़े से इंग्रेडिएंट लेके आइए। सन टैनिंग को ये हटाएगा, साथ ही में आपको देगा क्लियर फ्लॉलेस स्किन। ये जो रेमेडी है कोई भी यूज कर सकता है, मेन वुमेन सबके लिए सेफ है ये रेमेडी। एक बार आप ट्राई करिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। मेरी रेमेडीज फ्रेंड हमेशा की तरह इजी टू मेक और हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। ज़रूर ट्राई कीजिए ये वाली रेमेडी। So let's start. चलिए DIY स्टार्ट करने के लिए हम ले लेंगे यहाँ एलोवेरा जेल। आप फ्रेश ले लें या तो आप मार्केट वाला ले लें, तो आप कोई भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं। तो मैं यहाँ लूँगी फ्रेश एलोवेरा। ये ऑलरेडी मैंने थोड़ा यूज़ किया हुआ था और इसमें आपको आधे चम्मच से भी कम एलोवेरा जेल चाहिए। तो इस तरह से आप छुरी की हेल्प से या फॉक की हेल्प से स्क्रेप करके फ्रेश एलोवेरा जेल निकाल लें। ये देखिए फ्रेश एलोवेरा जेल निकाल लिया है। ये जो इसकी पत्ती है एलोवेरा की, ये हम फेंकेंगे नहीं, ये भी हम यूज़ करने वाले हैं। फिलहाल के लिए अभी मैं इसे साइड में रख लेती हूँ। बस एलोवेरा जेल फ्रेश निकाल लिया है, तो अभी इसको अच्छी तरह से हम बीट कर लेंगे। देखिए कितना क्लियर है ये एलोवेरा जेल। अब इसमें ऐड करेंगे फ्रेंड्स लेमन। लेमन उतना ही ऐड करना है जितना कि एलोवेरा जेल। अगर आपको लेमन सूट नहीं होता है फ्रेंड्स, तो आप इसके बदले टमाटो जूस या पोटैटो जूस भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसे। अब इसमें ऐड करेंगे फ्रेंड्स हनी। जितना मैं, मैंने एलोवेरा जेल डाला है उतना ही आपको हनी डालना है, शहद डालना है। और अब इन तीनों इंग्रेडिएंट को अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है। ये देखिए थोड़ा टाइम लगेगा मिक्स करने में। इसके बाद फ्रेंड्स एक और फाइनल इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे, वो है रोज़ वाटर। गर्मियों का मौसम है, रोज़ वाटर तो बनता ही है, थोड़ा सा ही ऐड करना है। एलोवेरा जेल है और रोज़ वाटर है, तो इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपको मिक्स करके इसको एक अच्छा जेल फॉर्म दे देना है। चलिए अब मैं आपको इनके बेनिफिट्स की बात करती हूँ। एलोवेरा की बात करूँ फ्रेंड्स, तो ये आपकी स्किन को स्मूथ बनाता है, सॉफ्ट बनाता है, साथ में जो रैशेस है उससे ये ख़त्म करता है। लेमन आपके डार्क स्पॉट, एक्ने स्पॉट्स को ख़त्म कर आपके चेहरे को लाइटन और ब्राइटन करता है। साथ ही में अगर रोज़ वाटर है तो ये आपकी स्किन का पीएच लेवल मेंटेन कर उसे ब्राइट बनाने में, उसे हाइड्रेट रखने में मदद करता है और डलनेस को भगाता है। इसमें जो हनी डाला है उससे आपकी पोर्स क्लीन होते हैं। आपके पोर्स क्लीन होने के साथ ही आपका जो स्किन है वो टाइट होने लगता है। तो ये है इसके बेनिफिट्स। चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ इसे आपको अप्लाई कैसे करना है। फेस वॉश करने के बाद जो हमने एलोवेरा जेल का लीफ रखा था उसे आपको आपके फेस पे इस तरह से लगा देना है। ये एक बेहतरीन क्लिनजर का भी काम करता है फ्रेंड्स। लॉकडाउन के समय जब हमारे पास रिसोर्सेज कम है तो इस तरह से आप आपकी स्किन की केयर कीजिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप बिजी पर्सन हैं, तो आप सिर्फ एलोवेरा जेल इस तरह से लगाते हैं तभी आपको मिलेगा ब्यूटीफुल एंड फ्लॉलेस स्किन। और ये जो रेमेडी है फ्रेंड्स सब स्किन टाइप के लिए सूटेबल है। इसे लगाने के बाद आप फेस वॉश कर लें और जो हमारा DIY है वो ले लें और इसे एज अ फेस मास्क आप अप्लाई कर दें। ये आपके स्किन को इतना टाइट करेगा और ब्राइट करेगा कि आप मुझे थैंक यू बोलने ज़रूर आएंगे। तो इस तरह से आपको लगा लेना है। सन टैनिंग भी यहाँ ख़त्म होने वाली है, dark circles, open pores, large pores और साथ में आपके रिंकल्स और फाइन लाइंस खत्म होने वाले हैं, दाग धब्बे खत्म होने वाले हैं, आपको मिलने वाला है ब्यूटीफुल एंड फ्लॉलेस स्किन। तो आपको अच्छी तरह से इसे लगा देना है आपके फेस पर और नेक एरिया पर, और इसे लगने के बाद आपको इसको सूखने देना है। एटलीस्ट 20 मिनट आपको लग जाएंगे फ्रेंड्स इसको सूखने में, तो इसको लगे रहने दें और 20 मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये सूख चुका है। ये देखिए आप सूख चुका है और अभी हमें नॉर्मल पानी से फेस को वॉश करना है। फेस वॉश कर लिया है फ्रेंड्स, देख सकते हैं सुपर ग्लो आ गया है, सुपर क्लीन हो गया है फेस और कितनी चमक आ गई है मेरे फेस पे। ये आप देखिए मेरे फेस पे बिल्कुल भी मेकअप नहीं है अभी। ये देखिए मैं आपको बता देती हूँ, no makeup at all, beautiful flawless and shiny skin अगर आपको चाहिए तो ये DIY ज़रूर ट्राई कीजिए। कैसे लगा आपको ये लॉकडाउन के समय ये DIY ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, और मुझे कमेंट करना ना भूलें। पसंद आए ये वीडियो दूसरों को भी शेयर करिए ताकि इसके बेनिफिट्स दूसरों को भी मिल सके। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.